प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्य पत्रिका संख्या इकतालीस के बारे में। आज की तिथि अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस है और हिंदी नीलकंठ पाठ सात कक्षा सात से ली गई है। यहाँ पर बच्चों आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। चलिए देखते हैं प्यारे बच्चों इसमें क्या दिया गया। इसके पहले बता दूं कि आप सभी डेली और वीकली बहुत सारे प्राइसेस को दे सकते हैं, बस उसके लिए वीडियो को कर लो लाइक, चैनल को कर लो subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए बेटा कमेंट करो और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करो। देखो उसमें क्या दिया गया प्यारे बच्चों, इस कार्य पत्रिका के द्वारा हम पाठ्य पुस्तक वसंत के पाठ नीलकंठ के अंश को पढ़ने जा रहे हैं। इस अंश को हम जिन बातों करने जा रहे हैं वह मोर मोरनी की पक्षी हैं, जिन जिसमें एक का नाम लेखिका ने नीलकंठ रखा है। आइए आज हम क्या है इस अंश को पढ़ते हैं और समझते हैं। देखिए इसमें क्या कहा गया है। तो एक बार क्या होता बेटा, लेखिका जो है स्टेशन पर अपने एक रिश्तेदार को छोड़कर जा रही थी। तब वह रास्ते में क्या है उसे एक बड़े मियाँ बड़े मियाँ चिड़िया वाले की दुकान दिखती है और वह अपने ड्राइवर को उस ओर चलने के लिए कहती है। तो वह उस ओर चलता है और जब दुकान के निकट पहुंचता है तो उन्हें सड़क पर क्या है, सड़क पर आकर उन्होंने ड्राइवर को रोकने का संकेत दिया। मेरा कोई प्रश्न करने से पहले ही, यानी लेखिका का कोई भी प्रश्न करने से पहले ही उस बड़े मियाँ ने आरंभ कर दिया, सलाम गुरुजी, पिछली बार आने पर मोर के बच्चों के लिए पूछा था। संग संग शंकरगढ़ के एक चिड़िया मार ने दो मोर के बच्चों को पकड़ लिया। एक मोर और मोरनी पाल ले, आप पाल लें, मोर के पंजे दवा बना बनती है, सो ऐसे लोग खरीदने आया थे। ठीक है, तो इससे जो है लोग खरीदने आए थे, पर आखिर मेरे सीने में भी क्या है, इंसान का दिल है। मरने के लिए मरने के लिए आ, मासूम चिड़िया कैसे दे दूं। टालने के लिए मैंने कहा गुरुजी ने मंगाए हैं। तो वैसे कमबख्त रोजगार ही खराब है, बस पकड़ो पकड़ो मारो मारो। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। लेखिका ने सड़क पर आकर ड्राइवर की रुकने का संकेत क्यों दिया। तो चलिए इसका उत्तर मैं आपको लिखवाता हूँ। तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, बड़े मियाँ चिड़िया वाले की दुकान के निकट पहुँचते ही उन्होंने सड़क पर आकर ड्राइवर को रुकने का संकेत दिया, क्योंकि वह उन मोर मोरनियों को खरीदना चाहती थी। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, बड़े मियाँ चिड़िया वाले ने मोर को मरने मोर बचाने से क्यों बेचने से क्यों मना कर दिया, लोगों को मोर बेचने से क्यों मना कर दिया। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। तो बच्चों इसका आंसर लिख लीजिए, बड़े मियाँ चिड़िया वाले ने, ठीक है, एक बार लिखिएगा, लोगों को मोर बेचने से इसलिए मना कर दिया क्योंकि मोर के पंजों से दवा बनती है और लोग मार कर, ठीक है, मार कर क्या करते, और लोग मार कर दवा बना लेते, ठीक है, दवा बना लेते, और वह ऐसा नहीं चाहता था, वह चाहता था कि कोई उन मोरों को पाल ले। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है।
तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है, बड़े मियाँ चिड़िया वाले ने किस रोजगार को खराब माना है और क्यों? तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा। तो बेटा इसका आंसर लिख लीजिए, इसका आंसर हो जाएगा बड़े मियाँ चिड़िया वाले चिड़िया वाले ने चिड़िया वाले चिड़िया वाली दुकान करने का रोजगार को खराब माना है। ठीक है, इसे इस प्रश्न के उत्तर रूप में लिख लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या दिया गया। लोग मोर को खरीदने क्यों आए थे? ठीक है, तो यहाँ लिख लीजिए, लोग मोर को खरीदने इसलिए आए थे आए थे क्योंकि उसके पंजों, ठीक है, क्योंकि उसके आगे देखिए मैं बताता हूँ, आप वहाँ से लिख दो, क्योंकि उसके पंजों से दवा बनती है। ठीक है, तो इसे यहाँ से यहाँ तक लिख दीजिएगा इसके बाद। ठीक है, क्योंकि उसके पंजों से दवा बनती है, ये इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि के बाद इसके बाद क्या है, क्या आपने कभी पक्षी पाला है, अपने अनुभव को आधार पर लिखिए। तो इसमें लिख लीजिए, मैंने पक्षी नहीं पाला है। ठीक है बेटा, मैंने आज तक कोई पक्षी नहीं पाला है और मैं पक्षी पालने के सख्त उससे मतलब दूर रहता हूँ, क्योंकि इससे उसकी स्वतंत्रता, क्योंकि इससे उसकी उसकी क्या, क्योंकि इससे उसे लिख लो बेटा, ठीक है, क्योंकि इससे उसे परेशानी होती है होती है। ठीक है, तो मैं इसलिए पक्षियों को नहीं पालता बेटा। तो अगर आपने पाला हो तो आप अपने अनुभव को यहाँ पर लिख दीजिएगा। ठीक है, आगे आपकी कार्यपत्रिका कैसी लगी आपको बताइएगा। ठीक है, पूरी वीडियो को वॉच करिएगा और कमेंट करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करिएगा। धन्यवाद प्यारे बच्चों।